हेलो बच्चों, मैं मुरली मनोहर गोस्वामी आप सभी का DIGIT CLASSES में स्वागत करता हूं। आज हम लोग अध्ययन करेंगे LCM by Division Method, विभाजन विधि से lasa ज्ञात करना। LCM by Division Method बहुत ही कॉमन विधि है। स्टूडेंट्स अक्सर भिन्न का जोड़ घटाव बनाने के क्रम में इसी विधि का उपयोग करते हैं। LCM के बिना भिन्न का जोड़ घटाव बनाना संभव नहीं है। जो छात्र LCM बनाना जानते भी होंगे वो इस वीडियो का अवश्य देखेंगे। जब आप देखेंगे तभी जान पाएंगे कि इस वीडियो में नया क्या है। तो हम लोग शुरू करते हैं LCM by Division Method. LCM का सबसे पहला प्रश्न 5 तथा 20 का LCM ज्ञात करना है भाग विधि से। इसके लिए इसे आपको इस तरीका से सजाना होगा। दोनों संख्या के बीच में कॉमा का चिन्ह दें। यहाँ जो आप भाग देंगे 5 और 20 को, वह प्राइम नंबर से भाग देना होगा। जैसे प्राइम नंबर होते हैं 2, 3, 5, 7 इत्यादि। तो हम सबसे छोटा प्राइम नंबर से भाग देंगे और यह भी ध्यान देंगे कि दोनों संख्या किस प्राइम नंबर से कटता है। यदि हम 2 से भाग देते हैं तो 2 से 20 तो कट जाता है, लेकिन 5 नहीं कटता है, इसलिए हम 2 से भाग नहीं देंगे। 3 इसके बाद प्राइम नंबर आता है, लेकिन 3 से न 5 कटेगा न 20 कटेगा। हम लोगों को भाग लगाना होगा 5 से। 5 से यह 5 भी विभाजित होगा और 20 भी विभाजित होगा। 5 कम 5, 5 चौके 20। इसके बाद अब आपको भाग देना होगा 2 से। 2 से जब भाग देंगे तो 1 को एज it is उतार देना होगा और 2 से 4 दो बार में कटता है। पुनः 2 से भाग देना होगा। भाग देने के क्रम में हमेशा दोनों संख्या के बीच में आप कॉमा का चिन्ह जरूर देंगे। जब नीचे 1 और 1 आ जाए तब आप वहां पर भाग लगाना छोड़ देंगे और लिखेंगे LCM बराबर पाँच गुना दो गुना दो बराबर पाँच दूना दस, दस दूना बीस। इस प्रकार पाँच और बीस का LCM बीस हो गया। अब मैं बतलाता हूं आप लोगों को LCM का दूसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दो, दस, पंद्रह तथा अठारह का lasa निकालना है। सबसे पहले इसे फ्रेम में आप सजा लें इस तरीके से, दस कॉमा पंद्रह कॉमा अठारह, कॉमा का चिन्ह हमेशा आपको देना है। अब यहाँ देखना है आपको कि हम लोगों को किस प्राइम नंबर से भाग देना है। सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है दो। दो से जब हम लोग भाग देंगे तो दस विभाजित होता है और अठारह भी विभाजित होता है। यदि कम से कम दो संख्या भी विभाजित होता है तो आपको भाग लगा लेना है। जैसे टू, दो से दस कितने बार में विभाजित होगा? पाँच। दो से पंद्रह विभाजित नहीं होता है, दो की पहाड़ा में पंद्रह नहीं आता है, तो जो संख्या विभाजित नहीं होगा उसे आपको एज it is उतार देना है। अब दो से भाग दें अठारह को, दो नवा अठारह, नौ बार में विभाजित हो जाते हैं। अब यहाँ आ गया पाँच, पंद्रह और नौ। यह दो का पहाड़ा से तो नहीं कटेगा, लेकिन तीन का पहाड़ा से पंद्रह कट जाते हैं, नौ भी कटते हैं, इसलिए हम यहाँ पर तीन से विभाजित करेंगे। तीन से पाँच विभाजित नहीं होगा, इसलिए पाँच को एज it is लिखना होगा, कॉमा तीन से पंद्रह पाँच बार में विभाजित होते हैं, तीन तिया नौ। अब यहाँ पर पाँच, पाँच और तीन है। तीन से यदि हम लोग भाग देना चाहें तो केवल एक संख्या कटता है, और यदि पाँच से भाग देना चाहें तो दो संख्या कटता है, इसलिए हम लोग पाँच से विभाजित करेंगे। जिस संख्या से भाग देने पर अधिक संख्या विभाजित होता है उसी संख्या से आपको भाग देना है। पाँच से पाँच एक बार में विभाजित होगा, एक। पाँच से तीन विभाजित नहीं होता है, इसलिए तीन को एज it is उतारना है। हम लोगों को भाग तब तक देना है जब तक नीचे वन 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 नहीं आ जाए। तीन से एक में भाग देंगे, भाग नहीं लगेगा, इसलिए इसे एज it is उतार देना है। इस वन को भी एज it is उतार लेना है, लेकिन तीन से तीन एक बार में विभाजित होता है। इसके बाद LCM बराबर इस साइड में जो भी संख्या आ रहा है, जैसे दो तीन पाँच तीन, इसे गुना कर दें LCM निकालने के लिए। दो गुना तीन गुना पाँच गुना तीन। अब गुना कर लें, दो तिया छः, छः पच्चीस तीस, तीस तिया नब्बे। इस प्रकार दस, पंद्रह और अठारह का LCM नब्बे होगा। अब मैं आप लोगों के लिए LCM का तीसरा प्रश्न हल करता हूं, लेकिन आप लोग वीडियो को पूरा देखेंगे, बीच में छोड़कर भागेंगे नहीं, क्योंकि जब आप पूरा वीडियो को देखेंगे तभी आप सही ढंग से भाग विधि द्वारा, विभाजन विधि द्वारा LCM बनाना सीख पाएंगे। सबसे पहले इसे सजा लें, नौ कॉमा पैंतालीस। यहाँ पर किस प्राइम नंबर से भाग देना है? जब भी LCM निकालेंगे आप तो हमेशा याद रखेंगे जो भाग देंगे वह संख्या प्राइम नंबर ही होना चाहिए। दो से नौ और पैंतालीस नहीं कटता है, लेकिन तीन से कटता है। तीन से नौ तीन बार में विभाजित होता है, तीन से पैंतालीस पंद्रह बार में विभाजित होता है। पुनः इसे तीन से मैं भाग देता हूँ, तीन से तीन एक बार में विभाजित होगा और तीन पचे पंद्रह। भाग तब तक देना है जब तक नीचे एक ना आ जाए। इस प्रकार यहाँ देख लें, वन वन आ गया। अब हमें भाग देना रोक देना होगा। अब लिखना होगा, इसलिए LCM बराबर तीन गुना तीन गुना पाँच बराबर तीन तिया नौ, नौ पचे पैंतालीस। इस प्रकार नौ और पैंतालीस का LCM पैंतालीस होगा। अब मैं आप लोगों के लिए चौथा क्वेश्चन हल करता हूँ। मैं ज़्यादा प्रश्न इसलिए हल करता हूँ कि हर तरह का प्रश्न आप देख लें, ताकि किसी भी तरह का समस्या आपके मस्तिष्क में न हो और आप अच्छे ढंग से सीख जाएं। सबसे पहले इसे फ्रेम में अच्छे ढंग से सजा लें। अड़तालीस कॉमा छप्पन कॉमा बहत्तर। इसे भाग देना होगा दो से। अड़तालीस चौबीस बार में विभाजित होता है, छप्पन अट्ठाईस बार में और छत्तीस दूना बहत्तर। पुनः दो से विभाजित करना है, बारह दूना चौबीस, चौदह दूना अट्ठाईस, अठारह दूना छत्तीस। पुनः दो से विभाजित करना है, छः दूना बारह, सात दूना चौदह, नौ दूना अठारह।
लेकिन अब दो से यह विभाजित नहीं होगा, लेकिन तीन से छः और नौ विभाजित हो रहा है, इसलिए अब हम लोग इसे तीन से विभाजित करेंगे। तीन दूना छः, सेवन तीन से विभाजित नहीं होता है, इसलिए सेवन को एज it is उतार लेना है। तीन से तीन तिया नौ। यहाँ पर देखें दो, सात और तीन प्राइम नंबर आ गया है। कोई भी संख्या से तीनों या दो नहीं विभाजित होगा, इसलिए अब वन बाई वन करके विभाजित हम लोग करेंगे। तो दो से सबसे पहले विभाजित मैं करता हूँ, दो एकम दो, सेवन विभाजित नहीं होता है इसलिए एज it is उतार लें, थ्री को भी एज it is उतार लें। अब थ्री से, इसके बाद अंत में सेवन से नीचे जब वन वन आ गया, बस यहाँ पर स्टॉप कर देना है। इसलिए LCM बराबर जब इसे गुना करेंगे तो दस सौ आठ आएगा। यह अड़तालीस, छप्पन और बहत्तर का LCM होगा। अब मैं आप लोगों के लिए LCM का पांचवा प्रश्न हल करता हूं। देखें, बीस, चौबीस तथा तीस का lasa निकालना है। जब डिवीजन मेथड से LCM निकालना होता है तब हम लोग क्या करते हैं, प्राइम नंबर से भाग देते हैं और कोशिश ये करते हैं कि छोटा से छोटा प्राइम नंबर से सबसे पहले भाग देना है। वैसा प्राइम नंबर से भाग देना है जिसे अधिक से अधिक संख्या कटे, अधिक से अधिक संख्या विभाजित हो। सबसे पहले बीस, चौबीस और तीस को फ्रेम में लिख लें। सबसे पहले दो से विभाजित करना होगा। दो से बीस दस बार में विभाजित होता है, चौबीस बारह बार में और तीस पंद्रह बार में। इसके बाद पुनः मैं भाग दूंगा दो से ही, दो पच्चीस दस, दो छः बारह, पंद्रह विभाजित नहीं होता है इसलिए पंद्रह को एज it is उतार देना है। अब दो से केवल छः विभाजित हो रहा है, इसलिए हम दो छोड़कर तीन से भाग देना चाहेंगे। तीन से जब हम विभाजित करते हैं तब छः विभाजित होता है और पंद्रह विभाजित होता है, इसलिए आपको विभाजित करना होगा तीन से। लेकिन तीन से पाँच विभाजित नहीं हो रहा है, इसलिए पाँच को एज it is उतार लेना है। तीन दूना छः, तीन पच्चे पंद्रह।
अब इसे पाँच से विभाजित करना होगा, क्योंकि पाँच से यह दोनों पाँच विभाजित हो जाएगा एक एक बार में, दो विभाजित नहीं होता है, इसे एज it is उतार लें और अंत में दो से विभाजित कर दें। नीचे वन वन आ गया, बस फिनिश। देयरफॉर LCM बराबर दो गुना दो, दो गुना दो, तीन गुना पाँच गुना दो, दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ दूना एक सौ बीस। इस प्रकार बीस, चौबीस तथा तीस का LCM एक सौ बीस आ गया। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग डिवीजन मेथड से LCM निकालना सीख गए होंगे। आप लोगों को आज के वीडियो बहुत पसंद भी आया होगा। आप सभी छात्र छात्राओं को वीडियो देखने के लिए मेनी मेनी thanks. जय हिंद।